हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं Skill Charged और मैं हूँ कुछाल तलबार फ्रेंड्स अपनी इस वीडियो सीरीज में हम बात करेंगे यूजर इंटरफेस यानि UI के बारे में और यूजर एक्सपिरेंस यानि UX के बारे में फ्रेंड्स यह जो वीडियो सीरीज है उन सभी students और viewers के लिए जो graphic designers है या फिर graphic designing की field में enter करना चाहते हैं यह field बहुत ही exciting और lucrative है तो चलिए friends बढ़ते हैं अपनी अगली वीडियो की और और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को यह वीडियो बहुत ही अच्छी लगेगी और beneficial proof होगी दोस्तों आज का हमारा topic है core concepts of user experience friends आज की वीडियो उन सभी viewers के लिए हैं जो user experience की field में enter करना चाहते हैं अपनी इस वीडियो में हम कुछ basic concepts share करेंगे user experience के और अगर आप UX की field में नए हैं तो इन basic concepts की knowledge होना आपके लिए बहुत ज़्यादा important है यह सब अपने आप में अलग fields हैं तो आप भी इन concepts पे अपने knowledge को advance करके अपने career में अच्छी growth को पा सकते हैं तो चलिए बढ़ते हैं आज के अपने पहले concept की और friends हमारे पहले concept में हम बात करेंगे user interface की देखे किसी भी mobile app या website का जो design या layout होता है उसको user interface कहते हैं और यह जो user interface है user experience से काफी different है पर अगर आपको user experience को अच्छे से सीखना है तो आपको user interface की knowledge होनी चाहिए देखे किसी भी design में जो आप elements को देख सकते हैं वो user interface में आते हैं और उस design को उस elements को जब हम use में लाते हैं और उसके दौरान जो हम experience होता है उसे user experience कहा जाता है friends user interface के बाद हम बात करेंगे interaction design की देखे हर mobile app या website में एक design interface होता है जिसके साथ user interact करता है और यह जो interaction है यह scroll, tap, click या किसी gesture के form में भी हो सकता है तो जब भी वो इसको interact करते हैं इसके साथ तो उनको एक जो experience होना चाहिए वो बहुत ही ज़्यादा simple और smooth होना चाहिए और interface के साथ user case interaction को ही हम interaction design कहते हैं और यह user experience का एक बहुत ही एहम हिस्सा है ज़ता कि शायद आपने देखा भी होगा कि Tinder में swipe करके और Instagram में double tap करके हम बहुत ही important actions को perform कर सकते हैं Friends interaction design के बाद हम बात करेंगे visual design की और कोई भी user interface में जो colors, elements या icons etc होते हैं वो उस UI का visual design कहलाते हैं Visual design एक बहुत ही important tool है आपके users को excite कराने के लिए और impress करने के लिए और अच्छे visual design के basis पर ही आप अपनी website को positively feel करवा सकते हैं अपने users को उनके first time use करने पर Visual design के बाद हम बात करेंगे typography की यूजर experience के एक बहुत ही important aspect है typography यानि की use of fonts कौन सी phone को कहां पर use करना है, क्या उसका size रहेगा या thickness रहेगी ये सब बहुत ही एक important role play करता है user interface और user experience में आपको ध्यान रखना होता है कि आप अच्छी phones को choose करें और वो phone सब भी screen और users के लिए optimal हो एक अच्छी phone को use करके आप अपने interface को outdated से improve करके modern look दे सकते हैं friends typography के बाद आप हम बात करेंगे usability की, देखे किसी भी website या mobile app का usable होना बहुत ही ज्यादा important होता है क्योंकि अगर कोई भी user उसके interface को अच्छे से use नहीं कर पा रहा या फिर मान लीजे कोई button ठीक से काम नहीं कर रहा, menu ठीक से open नहीं हो रहा, तो ये सब जो है आपकी website या mobile app की usability को काफी poor कर देता है और ये चीज UX का एक बहुती bad part है, friends usability के बाद अब नंबर आता है information architecture का, आप अपनी website या app के pages को या screens को कैसे आप show करते हैं, कैसे उनको structure करते हैं, इस चीज़ को information architecture कहा जाता है और आपकी site को सही से structure करना भी बहुत important होता है, ताकि आपके users को पता हो कि वो कौन से page पर हैं, किस पात से वो इस page पर आए हैं, और आगे next page पर जाने के लिए उनको क्या करना है दोस्तों information architecture के बाद हम हम बात करेंगे content की, देगे किसी भी site के design element और structure के साथ-साथ content में बहुत important role play करता है और ये भी user experience का एक part होता है, users आपकी site पर जबाते हैं, तो उनको बहुत सारा readable content भी दिखता है अब इस content का effective होना भी आपके लिए बहुत important parameter है, और content की field को UX में content strategy भी कहा जाता है Friends, content के बाद हम बात करेंगे functionality की, देगे usability की तरह functionality में बहुत important parameter है user experience का और माल लीजे, अगर आपने अपनी website में कोई functionality लगाई है, कुछ भी order करने की, पर उसके बावजूद भी users जो है, ठीक से order नहीं कर पा रहे, तो ये आपकी site का user experience जो है, वो बहुत ही heavily impact करेगा इसलिए बहुत बहुत ही important है, कि usability testing के साथ, functionality testing भी जरूर हुई हो तो friends, मैं उम्मेद करता हूँ, कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, और अगर इन में से किसी भी topic पर आप detailed information चाहते हैं, तो वो भी हमें comments के थूरू जरूर बताएं, ताकि आगे आने वीडियो में, हम उन topics को भी detailed में आपसे share कर पाएं If you like this video, don't forget to like, comment and share it और friends, हमारा चैनल भी subscribe करना आप याद रखिएगा, अगर आपने already इसको subscribe नहीं किया है तो, तक ही हम आपके लिए ऐसी informational videos लाते रहें, thank you